नमस्ता स्वागते आपका अब देख रहे हैं प्राइम टीवी और मैकीर्थी अमेरिका की उपर राश्पती कमला हैरस और प्रधार्मंतिर नरीद मोदी के बीच गुरुवार को फोन पर बात हुई दोनों ने दाओ के बीच वाक्सीन को लेकर चर्चा हुई कमला हैरस ने प्रधारमंतिरी से वाक्सीन सप्लाई का वादा किया है न्यूज एजनसी एनाई ने सूत्रों के हवाले से दावा किया है ये फोन कमला हैरस की तरफ से ही प्रधारमंतिरी को किया गया था प्रधान मंत्री ने ट्वीट कर लिखा कुछ देर पहले कमरा हैरेस से बात हुई मैंने दुनिया भरत में वैक्सीन शेरिंग के लिए अमेर की रणनीती के हिस्से के रूप में भारत को वैक्सीन की सप्लाई के आश्वासन की सारहना किस के अलावा अमेर की सरकार कारूबारि उसे मिले मर्थन के लिए भी उनका धन्यवात धिया पीम ने कहा की उन्होंने आगे ये भी लिखा है कि वाक्सीन को लेकर भारत अमेरिका की चल रहे दिशा दियाने 1.9 करोड को वाक्स के तहत दूसरे देशों में भीज़े जाएंगे जबकि बाकी बचे 60 लाग डोस उन देशों में भीज़े जाएंगे जहां कोरोना के मामले तेजी से बाढ़ रहे हैं में कनादा मैक्सिको भारत और दक्षिन कोरिया को भीज़े जाएंगे पंजाब में प्रदेश काई में चल रही कल है कि बीच मुख्य मंतरी कैप्टन अमरंदर सिंग आज पार्टी के बनाए पैनल से दिल्ली में मिलेंगे और अपनी बात रखेंगे से पहले कल उन्होंने डिनर पर मंतरी सांसुदों और विधायकों से मुलाकात की पार्टी सूत्रों ने बताया कि समिती से मुलाकात के बाद अमरंदर सिंग कॉंगरस के पूरवध्यक्ष राहूल गांधी के साथ डिजिटल बैठक भी कर सकते हैं राजसभा में नेता प्रतिपक्ष मलिका अरजुन खडगे की अध्यक्षता वाली समिती ने पिछले चार दिनों में पंजाब से तालुक रखने वाले सौसे अधिक नेताओं से उनकी राय ली इनमें अधिकता और विधायक है समिती के पूरी कवायत से अवगत एक सूत्र ने बताया कि समिती ने सोमवार से ब्रत्पत्री वार के बीच सो से अधिक नेताओं से समवात किया शकुर्वार को मुख्यमंतरी के साथ मुलाकात के बाद समवात का ये सिलसला खत्म होगा इसके बाद समिती जल्द ही कॉंग्रेस आला कामान को अपने ही रिपोर्ट्स ओपेगी खटके के अलावा कॉंग्रेस महासचिव और पंजाब प्रभारी हरी श्रावत और दिल्ली प्रदेश मौंग्रेस के वरिष्ट नेता जेपी अगरवाले समिती में शामिन है गौर तलब है कि हाल ही में कुछ सबता में मुख्यमंत्री अमरिंदर सिंग और नवजो सिंग सिद्धू के बीच तीकी बायान बाजी देखने को मिली है विधायक परगट सिंग और प्रदेश कॉंग्रेस कमिटी के कुछ अने नेताओं ने भी मुख्यमंत्री के खिलाफ मूर्चा खोल दिया है सिद्धू ने मंगलवार को इस समिती से मुलाकात कर अपने विचार रखे थे समिती से मुलाकात के बाद उन्होंने कहा था कि सत्य प्रतारित हो सकता है लेकिन पराजित नहीं हो सकता कॉंग्रेस अलाकाबां चुनाओ से कुछ महीने इस कलहा को दूर करने के साथी सिद्धू को सरकार या पार्टी में कोई महत्मून भूमिका देने के पक्ष में है ताकि चुनाओ में अमरंदर के साथ सिद्धू की लोक प्रियता का पार्टी को फायदा हो सके देश पे इस वक्त कोरोना वाइरस महमारी के लावा बड़ती महंगाई को लेकर भी हाहा कार मचा हुआ है पेट्रोल डीजर के हर रोज बड़ते दाम और लॉक्डाउन में महंगे फल और सब्जी ओन ने अब जनता की कमर तोड़ दी है इस बीच चत्तिसगर सरकार में तीन बार मंत्री रहे बिजेपी विधायक ब्रिज मोहन अगरवाल ने बड़ती महंगाई को लेकर बेतुका बयान दिया है ब्रिज मोहन अगरवाल ने कहा कि जिन्हें महंगाई आपदा लग रही है वो खाना पीना छोड़ दे और पेट्रोल भरवाना भी छोड़ दे इतना ही नहीं कॉंग्रेस पर निशाना साथते हुए ब्रिज मोहन अगरवाल ने कहा कि अगर कॉंग्रेस को वोट देने वाले और कॉंग्रेसी ऐसा कर लेंगे तो महंगाई कम हो जाएगी ब्रिज मोहन के बयान पर प्रदेश कॉंग्रेस के प्रवक्ता सुशील आनंद चुकला ने ट्वीट कर कहा देखे बीजेपी विधायक की बेशर्मी भरी सलह जनता खाना पीना बंद कर दे पेट्रोल डीजल का उप्योग बंद कर दे तो महंगाई कम हो जाएगी दरसल इससे पहले कॉंग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष मोहन मरकाम ने नरीद मोधी सरकार के 7 साल पूरे होने पर निशाना साथा था मोहन मरकाम ने कहा था कि पिछले 7 सालों में महंगाई दोगुने से ज़्यादा बढ़ गई है ये एक राश्री आपदा है करोना के कारण लोगों की आए प्राभावित है से दिक्कते और बढ़ गई है अगर महंगाई रास्त्री आपदा है तो फिर मुझे लगता है कि जो लोग इसको आपदा कह रहे हैं वो लोगा खाना पिना बंद कर दें अनमे त्याग दें पिर्ट्रोल का उप्योग करना बंद कर दें तो गारी मुझे लगता है कि अगर कांग्रेसी और कांग्रेस को वोट देने वाले लोग ये तर देंगे तो महेंगा ही कम होगा देश में करोना के ग्राफ में गिरावर जारी है पिछले 24 घंटे पे देश में करोना के एक लाग 31,371 नए मामले सामने आए वहीं इस दोरान 2,706 लोगों की मौत भी हुई हाला कि नए मामले और मौतों के आकड़े में करुवार को जारी संख्या के मुकाबले कमी आई है तीन जून को जारी करोना के आकड़ों के मताबिक 1,34,154 नए मामले और 2,887 मौते दर्श की गए इदर दिल्ली में करोना के नए मामलों की संख्या में बड़ी रहत देखी जा रही है वहाँ 24 गटे में 487 नए केस सामने आए वहीं महराश में भी आकड़ों में कमी आती जा रही है राजदानी दिल्ली में आए अप्रेल और माई के महीने में करोना का भेंकर प्रकूब था दिली नगर निगम के आकड़ों के मताबिक तीनों नगर निगम की ओर से 34,750 से जादा डेच्ट सर्टिफिकर्ट जारी किये गए हैं जो कि पिछले साल के मुकाबले 250 प्रतीशस से आदिक है पिछले साल अप्रेल और माई के महीने में ही दिली नगर निगम ने 9,916 मृत्यू प्रमान पत्र जारी किये थे इस साल अप्रेल के अंत में दूसरी लहर अपने चरम पर थी इसलिए इनमे से अधिकांश मृत्यू प्रमान पत्र माई में जारी के गए हैं देश में अब जैसे जैसे करोना में हमारी वाइरस के मामले घट रहे हैं वैसे वैसे कई राज्य अब धीरे-दीरे अनलॉक की तरफ बढ़ रहे हैं इसी बीच महराश्ट में अनलॉक की प्रक्रिया को लेकर कन्फ्यूजन नजर आया राज्य की महाविकास अधारी सरकार में आपदा प्रबंदन मंत्री विजे बड़े तिवार ने 18 जिलों में अनलॉक की घुशना कर दी लेकिन इसके बाद मुक्यमंत्री कार्याले ने ये कहकर घुशना पर रोक लगा दी कि अभी प्रस्ताव विचारा धीन है मुक्यमंत्री कारयाले ने बयान जारी करके कहा कि डिजास्टर मैनेज्मेंट का प्रस्ताव विचारा धीन है जारी बयान में कहा है कि अब तक महराश्ट के कई ग्रामीन इलाकों में करोना संक्रमन कम नहीं हुआ है ब्रेक देचेन के तहत प्रतिबंद धीरे-धीरे कम किये जा रहे हैं लेकिन कहीं पर भी लॉकडाउन खत्म नहीं हुआ है विभाग की ओर से धील देने के समंद में पांच लेवल तै करने का प्रस्ताव सरकार के पास विचारा धीन है सीमों ने कहा कि जिलास्तार के आकड़ों का जायजा लेने के बाद विस्तरित रूप से सूचना राज सरकार द्वारा जारी की जाएगी गौरतलब है कि इससे पहले महरा सरकार ने राज के 18 ऐसे जिलों में कोविड-19 समंदी पाबंदियों में शुक्रवार यानी आज से धील देने की घूशना की थी जहां संक्रमंट दर और अस्पतालों में आउकसीजन युक्त विस्तरों की जरूरत वाले मरीजों की संख्या में कमी आई आपड़ा प्रबंदन मंत्री विजे बड़े तिवार ने गुरुवार को राज्य आपड़ा प्रबंदर प्राधिकर गया है दो दिन के बाद आज तेल की कीमतों में बड़ोत्री दर्चकी के सरकारी तेल कमपनिया उदारा जारी कीमतों में पेट्रोल में 27 पैसे प्रती लीटर और डीजल में 28 पैसे प्रती लीटर महंगा हो गया है इस बड़ोत्री के साथ ही दिली में पेट्रोल की कीमते 94. प्रति लीटर वहीं डीजल 50.66 प्रति लीटर पहुच गया है। है घरेलू बजार में पेट्रोल और डीजल की कीमतों में गुरुवार और बुद्वार को कोई बदलाव नहीं किया गया था। इससे पहले एक जून को पेट्रोल डीजल की कीमतों में उच्छा लाया था। इस महीनी की शुरुवात में ही कीमत 26 पैसे प्रति लीटर और डीजल 30 पैसे प्रति लीटर की विरद्धी दर्ज की गई थी। मौनसूर ने केरल में दस्तक दे दी है इसके बाद कई राज्यों में बारिश का दौर शुरू हो गया है और दूसरे राज्यों में भी बारिश होने की संभावना है मौसम विभाग की अनुसार तिलंगाना आंधर प्रदेश के कुछ हिस्सों पूर्वोतर भारत के कुछ हिस्सों और जमु कश्मीर और हिमाचल प्रदेश में हलकी से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर बारिश हो सकती है लक्षुदीप, केरल, करनाटक, कौंकर और गोवा मध्य महराश्ट और रायल समा में हलकी से मध्यम बारिश के साथ एक दो स्थानों पर तीज बारिश हो सकती है पश्चिम, मंगाल, सिक्किम, तमिलाडू, उत्राखन और दक्षिन पूर्वी राजस्थान में हलकी से मध्यम बारिश की समावना है पंजाब के कुछ हिस्सो, राजस्तान के बाकी हिस्सो और हर्याणा के एक दो हिस्सो में हलकी आंधी, मेग गर्जना और बारिश की समावना है वहीं मध्यप्रदेश, छत्यसगड, ओडिईसा और गुजरात में छेत्र में हलकी बारिश हो सकती है भारत मौसम विभाग के अनुसार, पूरे देश में इस साल जून से सितंबर तक दक्षिन पक्षिमी मौनसून की मौसमी बारिश समान और सुवरित रहने की समभावना है मुंबई से सटे थाने में भी तीर रात दो बड़े हास से हुए ठाणे के बदलापूर में कमपनी से गैस लीक होने से आसपास के लोगों में अफरात अफरी का महौल हो गया यह गैस 3 किलोमीटर के इलाके तक फैल गये जिस वज़ा से लोगों को सांस लेने में दिक्कत का सामना करना पड़ा वही थाने के बिवंडी में भीशनाक से 15 कबार गुदाम खाक हो गए हाला कि अभी तक किसी के हतात होने की खबर नहीं मिली है थाने नगर निगम ने बताया महाराश के बदलापूर में गुरुवार रात करीब 10 बच के 20 मिनिट तक एक फैक्टरी से गैस रिसाफ की सुषना मिली छेतर के लोगों को सास लेने में दिक्कत हो रही थी रात 11 बच के 24 मिनिट पर फार ब्रिगेड ने रिसाफ को रोका स्थिति अमने अंत्रण में है कोई घायल नहीं हुआ है राजस्तान के धौल पुर जेले में बच्चों के जगड़े को लेकर दो पक्षों में बवाल हो गया एक महिला ने पहले तो लाठी से पिता और बेटी की जमका पिताई की बाद में महिला ने चेड़ चाड़ का रोप लगा है इस जगड़े की पूरी वारदा सीस टीवी कैमरे में कैद हो गई है पुलिस ने मामला दर्ज कर जान शुरू कर दी है बदादी की शहर के ओडेला रोड इस्तित प्रताब मार्केट में एक मकान है उनके घर के सामने बच्चे बॉल खेल रहे थे जिसको लेकर उन्होंने दूसरी जगा खेलने की बाद की क्योंकि बच्चों की बॉल से उनके घर का शीशा पहले भी तूट चुका है इसे लेकर पडोस में रहने वाले एक महिला से कहा सुनी होगे जिस पर महिला लाठी लेकर आये और उन्होंने उस घर के मालिक और उनकी साथ माफ की जगा नौ साल की बेटी पर एक के बाद एक लाठी से लगातार कई वार किये जिससे पिता बेटी दोनों घायल हो गए बे कोट की तो महीला ने कपड़े फाड़ कर छेड़ जाड़ की मामले में फसाने की कोशिश तक की यूपी में कोरोना संक्रमन की परताल के लिए आज से सीरो सर्वे शुरू हो रहा है सीरो सर्वे प्रदेश के सभी 75 जिलों में होगा सर्वे के माध्यम से ये पता लगाया जाएगा कि किस जिले में किस छेतर में करोना का कितना संक्रमन फैला है अबादी का कितना हसा संक्रमित हुआ है यही नहीं इससे भी ये भी सामने आएगा कि कितने लोगों में करोना से लड़ने के लिए इंटी बॉडी बन चुकी है बीते सुमबार को इसको लेकर सीमे योगी ने टीम नौ की बैठक की थी बैठक में सीरो सर्वे की तैयारियों का जाइजा लिया था इस दोरान अपर मोग के सच्चिव स्वास्त अमित मोहन प्रसाद ने बताया कि सर्वे को लेकर कारयोजना तैयार हो चुकी है सांप्लिंग का लिंग और आयू सहित विभिन मानकों पर सर्वेक्षन की रिपोर्ट तैयार की जाएगी जिलेवार सर्वे करने वाले कर्मियों का प्रसेक्षन दिया जा रहा है इसके परिणाम जून के हम तक आने की संभावना है यूपी में करोना के मामलों में लगतार कमी आ रही है जिसके चलते प्रदेश भर के सभी सरकारी इस्पतालों में आज से ओपीडी सेवा शुरू करने का फैसला लिया गया है मुक्यमंत्री होगी आदे तराद ने करोना के अतरिक्त अन्य बिमारियों से ग्रसित मरीजों की भरती करने और उनको समय से इलाज की सुविधाय देने के लिए आदेश दिये हैं एक सरकारी प्रवक्ता ने बताए कि मुख्यमंत्री के इस आदेश के बाद करोना के अलावा अन्य बिमारियों से ग्रसित लोगों को बड़ी राहत मिलेगी समाने मरीज भी अस्पतालों में डॉक्टरों को दिखा सकेंगे उचेत परामर्ष हासिल कर ऑपरेशन करना उनके लिए असान हो जाएगा उन्होंने बताए कि संक्रमन के बड़ते मामलों के मद्दे नजर जिन अस्पतालों के ऑपरेशन तीन महीने से रुके हुए है उनकी ऑपरेशन भी अब शुरू हो सकेंगे प्रवक्ता ने बताए कि गर्वती महीलाओं के साथ बच्चों की भी चिकिस्थी है सुविधाय मिलने से उनको राहत मिलेगी महीन आदेश में ये भी कहा गया है कि सामुदाइक और प्रात्मिक स्वास केंद्रों पर आउट पेशन्ट और इन पेशन्ट सेवाय शुरू की जाए यादी इन केंद्रों पर किसी रोगी का इलाज चल रहा है तो रोगी को लेवल टू सुविधा में स्थान अंत्रित किया जाए ताकि उचित स्वच्चता गतिविधी के बाद सेवाय शुरू की जा सके फिलाल के लिबा सतना ही फिर आज़े होंगे देश और दुनिया की तमाम खास खबरों के साथ अब तक के लिए आप बने रहे हैं हमारे साथ और देखते रहे हैं प्राइम टीवी प्राइम टीवी